नाष्टे में आज मैं आपको लेके आया हूँ अपर बज़ार में जहां पे मिलता है जी दुसका। यह है यहां का staple diet यह है यहां का नाष्टा जो की लोग खाना पसंद करते हैं। और मैं आपको लेके आऊँ, 100 साल पुरानी दुकाल पे, इनका दुस्का, इनके यहां के समोसे और इनके यहां की जलेवी के लोग दिवाने हैं, सबसे खास बात यह है कि सुबा से लेके राब तक यही पे आपको सबसे बहतरी दुस्का, जलेवी और समोसे मिलते हैं, लेके चलते आपको इनके बाद दिखाते किस तरीके से इसे तयार किया जाता है और क्यों राची के लोग इतने ज़्यादा दिवाने हैं इस नाश्ते के आईए मेरे साथ यह है दुस्का का बैटर जो की अपर आ यहां पर रेते है और यह जो मत्सक्तिर्त उसके के अपर रखा जाता है और लेकर उसके बाद इसको फ्राइ करने के लिए चोड़ा जाते है आप बैटर देख सकते हैं कि बहुत जाबा fluffy है बहुत जाबा घुटा हुआ है और यह जो बैटर है ना दरसल यह बनाया जाता है उड़त और चावल से उड़त की दाल और चावल से साथ में इसमें जीरा धनिया और बाकी का जो मसाला नमक अगेरा है ना वो भी रहता है तो आप यहां पर यह बनने जा रहा है दुस्का और दुस्का जो है ना वो रांची का सबसे जादा ट्रिश्टिल ब्रेकफास्ट है वैसे आपको नाश्ते में लोग देखेंगे बीट चावल खाते हुए जादा लेकिन जब बात करते हैं नाश्ते की ना पर्टिकुलर देसी रजडर हिए नाश्ते की तो आपको यह रजम यह बोहत सारे लोग बड़े चावस सीषको खाते हैं और यह जो आप बेखने न इसको तयार किया जाता है चने की दाल, उड़त की दाल और सफेद चावल से तीन इंग्रीडेंट्से से तयार किया जाता है और बाकी का जो फ्लेवर होता है वह आपको आता है इसमें चट्मी में और साथ में इसको दी जाती है आलू की सब्जी बहुत ट्रेडिशनल ब्रेकफ़स्ट और वन आफ दी म सुबह लेकि शाम तक रात तक लोग दुष्का खाते रहते है और यहां पे क्वॉंट्वज़ दुष्का भर-बर के यहां पर इसको बड़ने बनाई जाती है और इसको भड़े जहाते है और दुष्का के साथ बढ़े जाता है इसे लिए लोग बड़े चाव से बड़े एक प्लीट में जबना चैया थे अप्लीट प्राइब बहुथ तो यह कितने की रहती है सोला रुवे की बहुत किया सबसे खास बत इस दुकान की यहां पर को करदों थैक्प इस तो बंता रहता है तो sports figure यह इन उन्होंने ह्बार निकाल क्या रहे मुद्जा कोईलय की आंच पर क Except समोसे नहीं खाया ना भट्टी वले तो एक बार रांची में आके यहां पर ट्राइ कीजेगा आप सारी जगों का सुवाद भूल जाएगे एक smokiness एक अलगी flavor आप है इनके समोसों के अंबर और शायद इसलिए लोग इतने जादा दिवाने हैं शायद इसलिए सुबा से लेके राब तक यहां पर यह बट्टी चलती रहती है और इसलिए इनके जो समोसे दुसका और साथ में जो जलेवी है वो continuous फिक्टा भी रहता है नाश्ते के शौकीन है अच्छा अलग कुछ राची में ढूंड रहे है मठर और चावल के अलावा ना तो यहां पर आके इनके समोसा दुसका और साथ में जले भी जरूर ट्राइ कीज़ेगा यहां पर जो समोसे है वो crispy fried हो चुके है और जैसे कि मैंने आपको बटाया कि अ आज भी उसी तरीके से चल रही है जैसे जब शुरुआत की गई थी तब थी जब समोसा पहले शुरू होगा कितने का बिक्ता था तब डेड रुपे अब दिखाते हैं जी आपको किस तरीके से बनाई जाती है यहां पर जलेवी और आप देखें कि यहां की जलेवी है ना बहुत जबा क्रिस्पी होती है बहुत जबा बढ़िया और बहुत जबा मीठी होती है आपको मिलती है अब देखिए आप जलेवी तयार करने जा रहे है यह देखिए सूपर क्रिस्पी जलेवी है फ्लार की शेप में यहां पर जलेवी को तयार किया जाता है और बिलकुल अलगी टेकनिक है यहां पर जलेबी को बनाने की, कितने यूनीक तरीके से जलेबी को बना रहे है, बाकि सारी जगों पर जलेबी की कड़ाई में जलेबी बनती है, लेकिन यहां पर जिसमें दुसका फ्राई हो रहा है, उसी में यह जलेबी को फ्राई कर रहे है, यह भी सब्सक्राइब जब तैयार हो जाती है आप देखेंगे औरिंज कलर की चास्टी है यहां पें केसर युक्त चास्टी है उसके अंदर ही जलेबी को डिप किया जाए है ताकि चास्टी से सोक कर ले सारी की सारी जलेबी को और जब आप इसकी बाइट लेना तो भरपूर मादला में वो मिठास आपको मिले जो कि आप खाना चाहते है यह देखिए क्या बात है बाइ देखिए आज की डेट में आज की जेनरेशन में जब लोग प्लास्टिकर दाबा इस्तिमाल कर रहे हैं मैं देख रहा हूं थर्मा कॉल का भी इस्तमाल कर रहे हैं लेकिन जब आप रांची आप देना एक चीज जो मुझे यहां पर देखने को मिली है जिसमें खाना सफ किया जाता है वह पत्तल में अब यह है जैसे देखिए सत्वा का पत्ता जिसके अंबर जब से यहां पर नाश् को सफ किया जाता है को अपको इसी में मिलेगा और समय मिलेगी और यहां के लोग केते हैं कि अगर आपने इसमें नाश्ता किया तो इसका स्वाद, अगर समोसे का 10 में से 9 है तो 10 में से 11 हो जाएगा और वैसे ही बागी सारी चीजों के साथ भी है तो भाई ये ट्रेडिशन, ये परंपरा यहां राची में तो at least कायम है और यह यह उमीद करता हूँ अगर वैसे ना राची जावब आते है तो नाशते में लोग मैंने आपके देखा है मटन जावल जादा खाते हैं लेकिन जब बात करते हैं अपने ट्रेडिशनल ब्रेकफास्स की जैसे हम लोग दिल्ली में छोले बटूरे हो गये मुम्माई में आप वड़ा पाव खाते हैं यहां पर जब राची आप आते हैं दुस्ता है जो कि बहुत जादा यह फेमस रहता देखें गर्मा गरम है और इसको आपने देखा किस तरीके से यह तो तयार करते हैं काफी फ्लफी रहता है काफी फूला फूला रहता है अंदर से बहुत सॉफ्ट रहता है और बार से उत इतना ज़ादा फ्लफी है ना अंदर से और उतना ही ज़ादा क्रिस्पी उतना ही ज़ादा कुर्कुरा और उतना ही ज़ादा टेस्टी है यह बाहर से आठ रुबे के अंदर इससे बहतरीन ब्रेकफास्टना मुझे लगता नहीं कि आपको राची में कहीं भी मिलेगा समोसा तरवते हैं और जलेभी में आपको तरफन के बार्रे नोग शे जा लोग यह आसी हमाः किल सब्सक्राइल घेव चाहा है जैर आपको ₩ तो दुसका खाते हैं, दिन बर खा सकते हैं, कोई दिख करते हैं मेरे गर के नजिखी है दुसका तो बहुत लाजवाब था, उसके बाद यह जलेवी आज आ थोड़ा था पास और जलेवी को दिखाओ भाई इसतनी जादा क्रिस्पी है, इतनी जादा पतली है और हात में आती ही लग़ा है कि इतनी कुरकुरी होगी, मैं खा के बतालों हम लोग जितना खा लेते हैं बाया, जितना कहाते हैं उतना ही खाने कबन करताया अब ही खाएगे आपकर वैसा ही लगएगा साथ में धनिया के चटनी देते हैं तो इसको पर तो गाना निकाल दिया है बहुत लोग दूसका वर्रा खाएंगे जारकन में बश जाएंगे लेकिन अगर जलेभी भी खाएंगे ना तो गिभी आपके दिल में बश जाएगी है मेरी शॉरिटी है बड़ी कृकृरी है और कि दंग्रेज गली हो गया अपर वजार के चौक हो गया और किसे बूली जाएगे दुसका का दुकान का पूरा परव्यार में कई भी मिल जाएगा लेकिन इनका मेरे को लगता है एक नंबर है ओल्डेस्ट है और बताएगे कैसी लेगी आपको हमारी रेकमेंडेशन लेकिन हमारी जो खाने की तलाश है वो तो चलती रही है और हाँ एक और वाद चाहल पर नहीं है तो सब्सक्राइब कीजे और मिलते हैं फिर आफ से अगली बारी कुछ नया कुछ अनोखा कुछ अलग स्वात के साथ जले भी खाके तो जाईए